What's up guys, welcome back to my channel. तो मैं जानता हूं आप लोग मुझे काफ़ी टाइम से बोल रहे हो comment सेक्शन में कि भाई विला, रो हाउस, बंगलोज ऐसे प्रोजेक्ट्स लेके आया करो। मुंबई से थोड़ा नज़दीक हो, एकदम मेन मुंबई में भी नहीं हो, लेकिन इतने डिस्टेंस पे हो कि अपने को जाने आने में आसानी रहे, एक डेढ़ घंटे में अपन आराम से पहुंच जाए। और ऐसा प्रोजेक्ट मुझे मिला मुंबई के नज़दीक में, जहाँ पर मैं आपको रो हाउस तो दिखाने वाला हूँ। ये इतना बड़ा टाउनशिप है ना, यहाँ पर लाइन से बड़े बड़े रो हाउसेज हैं, एरिया इतना ज़्यादा ग्रीनरी है, मेन गेट है। इसके पहले मैं आपको मेन गेट के अंदर लेके चलूँ, बाहर का मैं थोड़ा एरिया दिखाता हूँ, लेक वेक सब कुछ, मतलब इतना इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट, बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे, इतना सुंदर माहौल था ना यहाँ पर, मुझे तो मज़ा आ गया। क्योंकि यहाँ पर 19 लाख रुपए से 1 BHK भी चालू होता है। रो हाउसेस के प्राइसिंग में मैं आपको बताऊंगा ना 1 करोड़ का रो हाउस है, ना 50 लाख का रो हाउस है, ना 40 लाख का, 35 लाख से भी सस्ता रो हाउस मिल रहा है 19 लाख से 1 BHK। मतलब हर एक चीज आपको रो हाउस प्राइवेट गार्डन के साथ, प्राइवेट टेरेस के साथ मिलने वाला है। मैं आपको सब कुछ दिखाता हूं, अंदर ले जाकर सैंपल फ्लैट भी दिखाऊंगा। फिलहाल सामने का एरिया आप देखो, लेक में वो कुछ लोग बैठे भी थे, मतलब नहा रहे थे शायद, बट एनीवेज यहाँ से निकलते हुए मैं अंदर जाता हूँ और अंदर जो पूरा टाउनशिप है ना, मैं पूरा टाउनशिप आपको दिखाता हूँ। इतनी सारी एमेनिटीज है यहाँ पर, इंडोर गेम हो गया, आउटडोर गेम हो गया, मतलब इतना बड़ा क्लब हाउस बन रहा है कि मैं आपको क्या बताऊं। अंदर मैं आपको चल के दिखाता हूँ, आपको खुद देख के समझ में आएगा कि भाई swimming pool, garden, indoor, outdoor, club house, वो जो सामने आप देख रहे हो ना बनता हुआ, उतना बड़ा क्लब हाउस है। यहाँ पर रिक्शा विक्शा सब कुछ आता है। अब ये मेन गेट है VBHC, यहाँ पर आप देख सकते हो ब्रांडिंग किया हुआ है। इसके अंदर मैं गया तो भाई क्लब हाउस का तो काम वगैरह चल रहा था और उसी के जस्ट अपोजिट में लाइन से बहुत सारे रो हाउसेस थे, वो भी मैं आपको दिखाता हूं। और एक चीज बता दूं, ये सारे रो हाउस में ना भाई आपको प्राइवेट गार्डन, प्राइवेट टेरेस सब कुछ इसके अंदर मिल रहा है। तो सबसे पहले तो मैं इस एरिया के अंदर आता हूं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो रो हाउसेज है ना, ये रेडी टू मूव है, मतलब कंप्लीटली बन के रेडी हो चुका है। और पूरा कंस्ट्रक्शन क्वालिटी आप देखो, कलर आप देख सकते हो, कितना जगह है, बीच में जो रोड भी दिया हुआ है वो कितना स्पेशियस है। और इस जगह के अंदर आप देखोगे कितनी सारी प्लांटेशन है, ग्रीनरी है, पेड़ पौधे हैं, सब कुछ। यहाँ पर लेफ्ट साइड में एक किसी सैंपल फ्लैट में भी मैं जाऊंगा, उसके अंदर जाकर आपको दिखाता हूं कि मतलब किस चीज का साइज कैसा है, एरिया कितना है, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा। ये सामने आप एक जो फिलहाल सैंपल फ्लैट देख रहे हो, मतलब रो हाउस का, ये जो बाहर का एरिया देख रहे हो ना, इसको मस्त आप अपना गार्डन बना सकते हो, मतलब पूरा प्राइवेट गार्डन हो जाएगा ये पूरा इतना स्पेस।
यहाँ पे आप और प्लांटेशन कर सकते हो, झूला लगा सकते हो, मतलब जैसा होता है ना एक छोटा सा गार्डन आप चाहिए कि भाई मेरे को एक छोटा सा प्राइवेट गार्डन हो जाए, तो वो वाला फैसिलिटी आपको यहाँ पर मिल रहा है इस रो हाउस के अंदर। वो भी बजट रो हाउस, एकदम सस्ते दाम में मिल रहा है। यहाँ पर तो वन बी एच के उन्नीस लाख से चालू होता है। मैं आपको पीछे पूरी टाउनशिप लेके जाऊंगा, दिखाऊंगा, वो भी दिखा दूंगा। टू बी एच के ऑप्शन भी अवेलेबल है यहाँ पर। फिलहाल जो रो हाउस मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसका प्राइस भी मैं आपको वीडियो के अंदर आगे बताऊंगा। हॉल का स्पेस आप देख रहे हो, इसी के आगे आओगे तो ये अपना स्टेयरकेस है, ऊपर जाता है। और नीचे भी अगर आप देखोगे तो काफी स्पेस है, एक छोटा सा आपका मतलब स्टोर एरिया बन जाएगा। और ये सामने आप देख रहे हो, ये आपका एल शेप में प्रॉपर किचन है, टाइलिंग वाइलिंग के साथ। उसके बाद जब मैं आपको इसके पीछे लेके आता हूं तो ये भी आपको जगह एक्स्ट्रा मिलती है। अब इसके अंदर भी आप गार्डन वगैरह बना सकते हो, मतलब जैसी आपकी रिक्वायरमेंट हो, या अगर आपको पीछे बालकनी स्पेस चाहिए तो वो मिल रहा है। और उसी के सामने ये आपका वेस्टर्न टॉयलेट वाला वॉशरूम एरिया भी आपको इस फ्लोर में मिलता है। बाहर सिंक इन का भी एरिया है। अब इसके ऊपर भी मैं आपको लेके चलूंगा। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो अपार्टमेंट है, मतलब ये जो रो हाउस है, ये वन बी एच के का रो हाउस है। सीधा सीढ़ी पकड़ के मैं ऊपर जाता हूं और सामने मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पर दो बेडरूम्स हैं। ये जो आप सामने का एरिया देख रहे हो, ये हो गया आपका पहला बेडरूम का एरिया। और इसके अंदर अपने को बालकनी भी मिलती है। बालकनी का साइज थोड़ा और बड़ा होता तो अच्छा होता, लेकिन स्टैंडिंग बालकनी आपको यहाँ पर मिलती है। अब ये जो अपार्टमेंट का साइज आपने देखा, इसके अपोजिट में जब मैं आपको लेके जाऊंगा तो आपको बता दूं, डोर का क्वालिटी आप देख सकते हो। ऊपर आपको वॉशरूम बाथरूम एरिया मिल रहा है और वॉशरूम का स्पेस आप देखोगे, ये प्रॉपर वेस्टर्न टॉयलेट है। अब यहां से मैं आपको ऊपर लेके चलूंगा, ये वन बी एच के ही है, मुझे लगा two B H K. One B H K का ये रो हाउस है, यहां पर भी स्टेयर दिया हुआ है आपको। आप सीधा ऊपर जाओगे ना, ये आपका पूरा पूरा का पूरा प्राइवेट टेरेस, मतलब आप यहाँ पर बड़े-बड़े झूले लगाओ, आराम से बैठो, शाम को चाय वाय पियो, मतलब ये आपको वो माहौल देगा, वो फीलिंग देगा जो जितने भी लोग मेन मुंबई में घर नहीं खरीद सकते या रो हाउसेज नहीं खरीद सकते, रो हाउस ही उनको चाहिए और वो चाहते हैं कि मुंबई से थोड़ा आसपास में कहीं मिल जाए, थोड़ा सा दूर जाना पड़ेगा, एक डेढ़ घंटा ट्रैवल करके चलेगा, तो उनके लिए ये प्रॉपर्टी बहुत ज़बरदस्त है। और इसी रो हाउस के सामने भाई साहब, मतलब जितने बड़े-बड़े मॉल बनते हैं ना, लगभग उसी साइज का तो यहाँ पर आपको क्लब हाउस मिल रहा है। इतना बड़ा क्लब हाउस मैंने तो जेन्युइनली कहीं नहीं देखा। अब ये रो हाउस के बगल में आप आओगे तो यहाँ पर अंडर कंस्ट्रक्शन रो हाउसेस भी आपको मिल जाएंगे। मतलब ये चीज मैं आपको दिखाना चाहता था यहाँ पर कि मतलब रेडी टू मूव में अपने पास रो हाउस है और अंडर कंस्ट्रक्शन में भी रो हाउस बन ही रहा है। और उसके सामने मैंने आपको दिखाया भाई ये मैसिव मैसिव साइज का प्रॉपर क्लब हाउस। एनीवेज मैं इसके आगे आता हूं और आपको अंदर लेके चलूंगा। तो जो मैं आपको one B H K, two B H K वगैरह बता रहा था ना, वहां पर भी मैं लेके चलता हूं। ऐसे भी प्रोजेक्ट्स है जो बनाकर पूरा सोल्ड आउट करके इसको मतलब पोजेशन दे दिया है, सोसाइटी वोसाइटी ट्रांसफर हो गई है। सामने आप देख रहे हो ना, ये जितनी भी बिल्डिंग है इसी डेवलपर ने इसी टाउनशिप के अंदर बनाया है। मतलब जो मेन गेट से हम लोग अंदर आए और उसके अंदर जब आगे आते हैं तो ये बिल्डिंग्स हैं, मतलब रो हाउस आगे है और अंदर आओगे तो ये इतना सारा सोसाइटी बनाया हुआ है। ये आप देख सकते हो कितना बड़ा बड़ा तो ओपन स्पेस है। बिल्डिंग तो आपको दिख रही है दूर दूर है, लेकिन उसके आगे ये जो जगह देख रहे हो, रोड देख रहे हो, गार्डन देख रहे हो, ये कितना खुला जगह है। मतलब अगर आप चाहते हो ना कि आप ऐसी जगह घर लो भाई जहां पर ग्रीनरी हो, खुला स्पेस हो, कम बजट में हो, मुंबई से एक डेढ़ घंटे के डिस्टेंस पे हो, तो ये प्रॉपर्टी मेरे हिसाब से तो सबसे अच्छी होने वाली है। क्योंकि मुझे पर्सनली ग्रीनरी बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब पेड़ पौधे फूल वूल सब कुछ हो, हरा हरा। मतलब मैं अपने घर के नीचे आऊँ तो ऐसा महसूस हो मुझे कि हाँ यार यहाँ पर जो वाइब है ना वो बहुत अच्छी है, बहुत शानदार है। शाम को अगर मैं घर के नीचे आऊँ तो मज़ा आना चाहिए, ऐसा लगना चाहिए कि जो भी मैंने पैसे दिए हैं वो वर्थ it है। अब इसके आगे आकर यहाँ से लेफ्ट टर्न लेके मैं आपको अंदर लेके चलता हूँ। यहाँ पर भी सोसाइटीज़ हैं, मतलब मेन ऑफिस वहीं पे है। आपको मैं एक सैंपल फ्लैट भी दिखा देता हूँ, मतलब आपको रो हाउस का सैंपल फ्लैट मैंने दिखा दिया, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ फ्लैट का सैंपल फ्लैट। अरे हाँ, फ्लैट का सैंपल फ्लैट। जैसा मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर one B H K, two B H K भी अवेलेबल है, तो आप देख सकते हो कितना बड़ा बड़ा टेरेस स्पेस आपको मिल रहा है इसके अंदर। मतलब इतनी बड़ी बालकनी तो नहीं होती, तो इसको तो मैं तो टेरेस ही बुलाऊंगा। आराम से इसके अंदर बड़ा झूला लगा सकते हो, इतना बड़ा टेरेस है। हॉल का साइज आपने देखा ही, मैसिव साइज का हॉल है। ये सामने आपको एल शेप का प्रॉपर किचन मिलता है। तो ये वीडियो प्रॉपरली उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि भाई उनको मुंबई से एक डेढ़ घंटे का डिस्टेंस चलेगा, उनको प्रॉपर्टी सस्ती चाहिए, उसके बाद उनको शांति एरिया में प्रॉपर्टी चाहिए। ये पहला बेडरूम भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके अंदर भी बालकनी आप देखो कितनी लंबी बालकनी है, मतलब साइज में आप देख सकते हो हर एक चीज का मतलब प्रॉपर डिजाइन और प्रॉपर स्पेस के साथ यहां पर बनाया हुआ था। अब इसके अंदर जब दूसरे बेडरूम में मैं जाता हूं तो ये मास्टर बेडरूम था, इसके अंदर भी बालकनी थी और मास्टर बेडरूम का स्पेस भी मैं आपको दिखाता हूं। बालकनी का साइज देखो, इजीली तीन फीट ढाई फीट की बालकनी है। सामने आपका ये वॉशरूम और वॉशरूम बाथरूम एरिया भी ना बड़ा बड़ा था। बाकी की डिटेल्स भी मैं आपको इन डिटेल देता हूं। पहले यहां पर जो मैं अंदर दिखा रहा हूं सेल्स ऑफिस आप देख सकते हो, यहां पर ये कमर्शियल स्पेस बनाया हुआ है, गाले वाले हैं, इसी के अंदर मेडिकल और जो भी डेली सामान की चीज़ें होती हैं सबके दुकान वुकान खुले हुए थे। तो हर एक चीज़ आपको बिल्डिंग के अंदर ही सोसाइटी में मिल जाती है। अब यहाँ पर ये दूसरी सोसाइटी है, दोनों तरफ बिल्डिंग है, बीच में गार्डन देखो कितना बड़ा है। ऊपर से चढ़ के मैं आपको एक बार व्यू दिखाऊं, अगर ये मेन ऑफिस था, अब इसके दूसरी तरफ से अगर आपको मैं व्यू दिखाऊं ना, खाली इतना मजा आ जाएगा आपको खाली ये व्यू देख के कि कोई भी जिसका बजट वन बी एच के में उन्नीस लाख रुपए का होगा ना, वो आराम से ले सकता है। और व्हाइट कॉलर की ऑडियंस है तो स्पेशल डिस्काउंट भी मिलेगा। कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, रो हाउस का क्या प्राइस है, सारी डिटेल मैं आगे देता हूँ। मेन लोकेशन आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप सामने देखोगे I love Palghar करके प्रॉपर एक बोर्ड लगा हुआ है।
आप आराम से दहीसर से मुंबई चालू होता है, दहीसर से विरार आधे घंटे में आ जाओगे, 20 मिनट में, 25 मिनट में, और विरार से थोड़ा टाइम और लगता है। क्लब हाउस का जो मैं आपको बताना चाहता था, क्लब हाउस यहाँ पे लगभग 30-40 हजार स्क्वायर फीट का इतना बड़ा क्लब हाउस आपको मिल रहा है, जिसके अंदर गार्डन होंगे, स्विमिंग पूल होंगे, हर एक चीज मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये जो प्रॉपर्टी है, फाइनल आपको बताऊं, वन बी एच के अगर आपको चाहिए 19 लाख रुपए का, one B H K row house अगर आपको चाहिए तो तीस लाख निन्यानवे हजार का, टू बी एच के अगर आपको चाहिए तो आपको मिल जाएगा सिर्फ 40 लाख रुपए में। अब बात करते हैं डिस्काउंट की। देवेश भाई डिस्काउंट क्या दिला रहे हो? White Collar Business पे हमेशा हमको डिस्काउंट मिलता है। तो अगर आपने मेरी वीडियो देखी है तो वन बी एच के जो 19 लाख रुपए का मिल रहा है, पचास हजार का डिस्काउंट मिलेगा। One B H K row house जो thirty lakh ninety nine thousand का मिल रहा है, पचास हजार का, उस पर भी आपको डिस्काउंट मिलेगा। White Collar Business के अगर आप सब्सक्राइबर हो तो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करो। सेम टू बी एच के पे भी पचास हजार रुपए का आपको डिस्काउंट मिलेगा। अभी भी कोई डाउट है, स्क्रीन पे डायरेक्ट डेवलपर का नंबर दिया हुआ है, आप कॉल करो, सारी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। कोई भी थर्ड पार्टी बीच में इंक्लूडेड नहीं है। डायरेक्ट डेवलपर से बात करो, डायरेक्ट प्रॉपर्टी खरीदो, जीरो परसेंट ब्रोकरेज। आपको इस प्रॉपर्टी का रिव्यू, अब आप मुझे और बताओ और कौन से लोकेशन पे चाहिए, मैं जरूर वहां का भी लेके आऊंगा। आपके कमेंट्स देख के ही, फीडबैक लेके ही मैं अपनी वीडियोस में इंप्रूवमेंट करता हूं, तो जरूर comment करना। अगली वीडियो में मैं आपसे फिर से मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।